राजस्थान में विधानसवा चुनाओं का विगुल बच चुका है भाजपा कॉंग्रेस या कहें इस्थानी पार्टिया दम लगा रही है दम जोक रही है ताकि आने वाले चुनाओं में जनाधार उनके साथ हो केंद्र हो या राज्य हो दोनों सरकारों के सामने रखी जारी क्योंकि अगले साल ही लोगसवा चुनाओ भी है इसी करम में बास्वारा में साथ साल बाद एक बार फिर एक बड़ी मांग उठी है जिसमें बड़ी संख्या में लोग एकत्रित हुए हैं और रेली निकाली और उसके बाद जनसभा हुई है जनसभा में भी रेली से जादा संख्या में लोग पहुँचे हैं बाशवारा सहर में ये रेली निकली और खेल मेदान में जनसभा हुई मुद्दा था आरक्षन जन जातिय उप्योजना शेत्र टीएस्पी ट्राइबल सब प्लान के लिए 73 प्रतिशत आरक्षन की मांग जो 2016 में उठी थी एक बार वापिस से उठ चुकी है चुनाओ से 6 महीने पहले विधान सवा चुनाओ जो राजस्तान में होने वाले हैं इसके लिए आदिवासी आरक्षन मंच मिशन तियात्तर की तरफ से एक रेली का आउजन किया गया और रेली में बड़ी संख्या में यूथ पहुचा और खेल मेदान में वहाँ खेल मेदान में एक बड़ी जनसभा हुई इस जनसभा में बड़ी बात यह थी कि मंच पर आदिवासी आरक्षन मंच मिशन के जो पदादिकारी थे वह तो मोजुद थे ही लेकिन तीन पार्टिया पिटीन पार्टियों के पदादिकारी भी मोजुद थे इसमें भाजपा, कॉंग्रेस और भारतिय बीटीप कहते हैं जिसे भारतिय ट्राइबल पार्टी केस्प पदादिकारी भी मोजुद थे प्रदेशा अद्यक्स भी मोजुद थे और इन तीनों पार्टियों के बदाधिकारियों के सामने ही आदिवासजी आरक्षण मंच मिसन के बदाधिकारियों ने एक बड़ी मांग रखी कि सरकार की तरफ से जो जनसंख्या के अनुपात में आरक्षण मिलना चाये पदुननती और नोकरियों में वह नहीं मिला तो एक चेतावनी के रूप में कहा है कि इसको एक बड़ा रूप दिया जाएगा और बड़ा रूप वह होगा जो कोई संभाल भी नहीं पाएगा इतने लोग इसमें इखटे हो सकते हैं बासवणा में यह सभा हुई और आगे भी इसी तरह से रणनीती आदिवासियों की तरब से की जारी है और इसमें आदिवासियों का एक बड़ा समूह साथ में हैं समर्थन में हैं कि उनको यहां आरक्षन मिलना चाहिए ABP News से विपिन सोलंकी उदैपूर